ठंडा पानी हमारे शेरीर की प्यास हो जाता है और गरम पानी हमारे शेरीर की बिमारियों को दूर करने में हमारी मदद करता है आपको ये बात सुनने में काफी अजीब लग दे ही होगी कि ठंडा पानी केवल हमारे शेरीर की प्यास ही हो जाता है जबकि कहा जाता है कि हमारा शेरी 70% पानी का बना हुआ होता है कि आपको गरम पानी का सेवन अर्ली मॉर्निंग जरूर करना चाहिए ऐसा करने से आप काफी बिमारियों से अपने शेरी को बचा सकते हैं तो आईए जानते हैं गरम पानी का सेवन करने के फायदों के बारे में विस्तार से टिक नमबर वन गरम पानी का सेवन करने से हमारे शेरी के अंदर जमा विशेलित तत्व खतम होते हैं जो कि कई बार तला हुआ खाने से जंप फूट खाने से हमारे शेरी के अंदर वास करते हैं अगर आप भी ज्यादा मोटापा जेर रहे हैं तो आपको गरम पानी पीने की जरूरत है टिक नमबर टू गरम पानी का सेवन करने से हम constipation यानी की cups, acidity और पाचन के रियर से संबंधित सारी परिशानियों को दूर कर सकते हैं अगर आपको acidity और cups ज्यादा होती है और खाना खाने के बाद आपका खाना ठीक से digest नहीं हो पाता है तो आपको गरम पानी का सेवन करना चाहिए सुबह खाली पेट और रात को खाना खाने के बाद एक एक गलास गरम पानी का सेवन कीजिए अगर आप regular इस फ्रकेडिया को एक महीने तक दोहराएंगे तो आपकी acidity और cups के बिमारी में आपको राहत मिलेगी टिप नमबर 3 भूप का कम लगना, खाने में रूची कम होना और पेट में भारिपन ये समस्या आम बात हो गई है, अगर आपको भी भूप कम लगती है तो आप गरम पानी का सेवन कर सकते हैं एक गलास गुनगुने पानी के अंदर एक नीमबू, थोड़ा सा चाय पत्ती और स्वाद अनुसार काला नमक डाल कर इसका सेवन कीजिए इस प्रकेरिया को अगर आप 10 से 15 दिन तक दोराएंगे तो आपकी भूप सामानने हो जाएगी, साथ ही साथ पेट का भारी पन भी दूर होगा तिप नमबर 4, अगर आपको बुखार है तो आपको ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए जी हाँ, भुखार के पेशेंट को या फिर जिस व्यक्ति को भुखार हो, आपको उसे ठंडे पानी का सेवन करने से रोकना चाहिए उसे गर्म पानी का सेवन ही कराना चाहिए क्योंकि ठंडे पानी के अंदर ज्यादा मातरा में विशैले तत्वो होते हैं जो की शरीर को और कमजोर बनाते हैं और आपने सुना ही होगा कि पानी गरम करने से उसकी अशुध्या नश्ट हो जाती है इसलिए अगर आपको बुखार है तो आप ठंडे की जगा गरम पानी का सेवन कीजिए आपका बुखार जल्दी ठीक हो जाएगा टिप नमबर फाइफ अगर आप वजन घटाना चाहते हैं तो भी गरम पानी आपके लिए बहुत ही ज्यादा उत्तम हो पाए है सवेरे एक गरम पानी के अंदर नीमूनी चोड़कर पीने से आपका वजन घटने में आपको सहायता मिलेगी क्योंकि इस प्रकिरिया को करने से शरीर का मेटापॉलिजम घटता है साथ ही साथ आपके शरीर के अंदर क्यालरीस भी बर्न होती है अगर आप भी अपनी क्यालरीस को बर्न करना चाहते हैं और वेट लॉस करना चाहते हैं तो आपको गरम पानी का सेवन नियमित रूप से करना चाहिए गरम पानी का सेवन करने से आपको तुरंत एनरजी भी मिलती है हो सकता है कि गरम पानी का सेवन करते वक्त आपको इसका टेस्ट अच्छा ना लगे लेकिन ये हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है So friends, ये थे गरम पानी का सेवन करने के फायदे इनका लाब उठाइए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हैलसे रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सिब्सक्राइब कीजे